आज की वीडियो में हम बैंक ओफ इंडिया की पास्पॉक को ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करते हैं उस पर बात करने वाले हैं तो अगर आप वीडियो के यूजर हो तो ये वीडियो आपके काम कियो सकती है तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किये एंड तक जरूर देखे जिसकी जरी आप ओनलाइन पूरी पास्पॉक को देख और डाउनलोड दोनों कर सकते हैं तो एप्लिकेशन को इस्टॉल करने के लिए आप प्लेश्टोर को उपन करें और इधर टाप करें वीडियो आई मोवाईल यह टाप करने के बाद आपको इस एप्लिकेशन को इस्टॉल कर लेना है वीडियो आई की यही एक एप है जो काम की है इस एप की जरीए आप कई सारी चीज़े कर सकते हैं लाइक आप अपने बेंक अकॉन का बैलेंस इधर से ही चेक कर सकते हैं बैंक की hits देख सकते हैं, अपने ट्रान्जेक्शन को देख सकते हैं और किसी को पैसे बेजने का काम भी आप इस एप की जरीए बड़ी आसानी से कर सकते हैं पर इस वीडियो में हम त्रफ पास्व के बारे में बारे में बात करने वाले हैं एप इंस्टल हो जाने के बाद इसे ओपन करें फिर आपको कुछ इस तरीके का पेस होगा तो सबसे पहले अगर आपका इधर अकाउंट नहीं है तो आप एक अकाउंट क्रेट कर लें इस एप पर अकाउंट बनाने का प्रोसेस तो इस वीडियो में मैं बताने वाला नहीं हूँ क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी तो मैं मान के चलता हूँ कि आपका इस एप अकाउंट अल्रेडी होगा तो इधर पहले बॉक्स में आप मोवाल लंबर यूजर आईडी या कस्टमर आईडी तीनों में से कुछ भी एंटर करें नीचे आप लॉग इन बिन डालकर लॉग इन पर क्लिक करें क्लिक करते ही आप इस एप पर लॉग इन हो जाएंगे और कुछ इस तरीके के पेज पर आ जाएंगे तो पास्टमर को देखने के लिए आप इधर एम पास्टमर करें इधर आकाउंट स्लेक कर लें और उसके बाद इधर आप देट को सेट कर लें कि किस देट से किस देट की ट्रांजेक्शन को आप देखना चाहते हैं इधर आप सिंपली लाश्ट मन्थ, लाश्ट त्री मन्थ, लाश्ट सिक्स मन्थ और लाश्ट वन येर की ट्रांजेक्शन को बड़ी आसान इसे देख सकते हैं date को select करने के बाद get statement पर click करें click करते ही आपकी पूरी detail या फिर आपकी passbook आ जाएगी इधर आपको आपके सभी transaction सोंगे और आप इधर generate video या email पर click करके अपनी passbook को download भी कर सकते हैं तो friends इस तरह आप online अपनी passbook को देख और download कर सकते हैं अगर वीडियो थोड़ी सी भी informative लगी हो तो वीडियो को एक like करें चैनल पर नए है तो subscribe करें और अगर आपको कुछ doubt है तो उसके लिए आप comment कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद